Hello everyone, welcome back to Pharmacy Classes. आज हम इस वीडियो में फार्माकोलॉजी फर्स्ट में स्टडी करेंगे local route of drug administration के बारे में। इसके पिछली वाली वीडियो में हमने डिस्कस किया था इसेंशियल ड्रग कंसेप्ट के बारे में। अगर आपने उस वीडियो को नहीं देखा है, ऊपर दिए गए आई बटन पर क्लिक करके आप उस वीडियो को देख सकते हैं। साथ ही अगर आप इस टॉपिक पर नोट्स डाउनलोड करना चाहते हैं तो लिंक डिस्क्रिप्शन में, वहाँ से जाकर आप इस नोट्स को डाउनलोड कर सकते हैं। नोट्स डाउनलोड करने के लिए आपको किसी प्रकार की पेमेंट करने की आवश्यकता नहीं है। रूट ऑफ ड्रग एडमिनिस्ट्रेशन के बारे में हम स्टडी करें उससे पहले हम इसके डिफिनीशन को समझ लेते हैं। फार्माकोलॉजी में हम रूट ऑफ ड्रग एडमिनिस्ट्रेशन में हम ये देखते हैं कि जो हमारी ड्रग है वो बॉडी में किस पाथ के द्वारा हम उसे ले रहे हैं। मतलब जो हमारी ड्रग है क्या उसे हम टैबलेट के फॉर्म में ओरल रूट से ले रहे हैं, या फिर उसे हम इंजेक्शन के रूप में पेनिट्रल ले रहे हैं, या फिर उस ड्रग को हम टॉपिकल अपने बॉडी पे अप्लाई कर रहे हैं। किस रूट के द्वारा, किस पाथवे के द्वारा हम उस ड्रग को अपने बॉडी में इंटर कर रहे हैं, इसी को हम रूट ऑफ ड्रग एडमिनिस्ट्रेशन कहते हैं। ड्रग का एडमिनिस्ट्रेशन हम बॉडी में अनेकों रूट से करते हैं। ड्रग के उचित रूट को चॉइस करने के लिए हमें दो बातों पर डिपेंड होना पड़ेगा। First drug, second patient related factor. साथ ही ये जो रूट है इसको हम क्लासिफिकेशन किए हैं दो भागों में। फर्स्ट है लोकल एक्शन एवं सेकंड सिस्टमिक एक्शन। ये जो क्लासिफिकेशन है उस ड्रग के एक्शन के आधार पे है। आइए अब हम लोकल रूट से दी जाने वाली ड्रग के बारे में स्टडी करते हैं। किस प्रकार लोकल रूट से हम जिस ड्रग को देते हैं वह ड्रग किस प्रकार का लोकल इफेक्ट शो करेगा। इस रूट का इस्तेमाल हम सिर्फ लोकलाइज जो सेल सरफेस पे जो घाव होता है उसको ट्रीट करने के लिए हम इस रूट का इस्तेमाल करते हैं। साथ ही इस रूट के द्वारा दी जाने वाली जितनी भी ड्रग होती है उस ड्रग का सिस्टमिक एब्जॉर्प्शन बिल्कुल कम या फिर होता ही नहीं है। साथ ही लोकल रूट्स के द्वारा हम अपने बॉडी के डिजायर्ड साइट पे ड्रग का जो हाई कंसंट्रेशन होता है उसको अवेलेबल करा सकते हैं।
हैं।
इन सब के साथ ही लोकल रूट से दी जाने वाली जितनी भी दवाइयाँ होती है उनका सिस्टमिक जो साइड इफेक्ट होता है या फिर टॉक्सिटी होता है वो बिल्कुल कम या फिर होता ही नहीं है। अगर जो हमारा ड्रग एक सूटेबल डोजेज फॉर्म में होने के बावजूद भी अगर हमारे स्किन से ये एब्जॉर्ब हो रहा है तो वो ड्रग हमारे सिस्टमिक सर्कुलेशन में पहुंच जाएगा और इस रूट को हम systemic route of drug administration कहेंगे। इसके example की बात करें तो इसका example है ग्लिसरल ट्राइनाइट्रेट, जिसे हम शॉर्ट फॉर्म में GTN भी कहते हैं। इसका उपयोग हम एंजाइना पेक्टोरिस में करते हैं। ये जो हमारा ग्लिसरल ट्राइनाइट्रेट है ये हमारे स्किन से एब्जॉर्ब होकर हमारे सिस्टमिक सर्कुलेशन में पहुंच जाता है और वहाँ पे ये सिस्टमिक इफेक्ट शो करेगा। तो इस प्रकार हम कह सकते हैं कि ये जो ड्रग का एडमिनिस्ट्रेशन है ये systemic route of drug administration है और ये जो हमारा ग्लिसरल ट्राइनाइट्रेट है इसे हम पैचेस के रूप में इस्तेमाल करते हैं। ये जो ट्रांसडर्मल पैच है इसे हम स्किन पे अप्लाई कर देते हैं और इस ट्रांसडर्मल पैच से हमारा ड्रग स्किन के थ्रू एब्जॉर्ब होकर हमारे सिस्टमिक सर्कुलेशन में पहुंचेगा और वहां पे ये अपना इफेक्ट शो करेगा। तो इस प्रकार हम कह सकते हैं कि जो हमारी ट्रांसडर्मल पैच में जितनी भी दवाइयाँ फिल होती है, जो हमारे स्किन से एब्जॉर्ब होकर हमारे सिस्टमिक सर्कुलेशन में पहुंचेगी, वो सिस्टमिक इफेक्ट शो करेगी। और ऐसी दवाइयों को हम लोकल रूट नहीं कहेंगे क्योंकि ये लोकल इफेक्ट नहीं कर रही है, ये हमारे स्किन से एब्जॉर्ब होकर हमारे सिस्टमिक सर्कुलेशन में पहुंचकर सिस्टमिक इफेक्ट शो करेगी। Local route of drug administration के अंदर हम तीन रूट के बारे में स्टडी करते हैं। First topical route, second deeper tissue एवं थर्ड आर्टेरियल सप्लाई। आइए सबसे पहले हम टॉपिकल रूट के बारे में स्टडी करेंगे। टॉपिकल रूट में हम ड्रग को बॉडी सरफेस पर एक्सटर्नली अप्लाई करते हैं लोकल इफेक्ट के लिए। पेशेंट को रीअश्योरिंग कराने के साथ ही साथ जो हमारा टॉपिकल रूट होता है ये मोर कंफर्टेबल होता है। साथ ही टॉपिकल रूट के द्वारा हम ड्रग को इफेक्टिवली डिलीवर कर सकते हैं, जैसे स्किन पे जो लोकलाइज घाव है वहाँ पे, ओरोफेरेंजियल पे, ओरोफेरेंजियल हमारे फेरिंग्स का मिडिल पार्ट होता है, आइस में, ईयर कैनाल में, एनस कैनाल में, वेजाइना में, यहाँ पे हम आसानी से ड्रग को इफेक्टिवली डिलीवर कर सकते हैं। लोकल रूट से दी जाने वाली जितनी भी ड्रग्स है उसको हम प्रिपेयर्ड कर सकते हैं वेरियस टाइप के डोजेज फॉर्म के रूप में, जैसे lotion, ointment, cream, powder, paint, throat paint, drops, spray, lozenges, suppository, pessaries. वैसे ड्रग जो हमारे जीआईटी ट्रैक से एब्जॉर्ब नहीं होंगे एवं इनका जो एक्शन होगा वो म्यूकोसा पे होगा, ऐसे ड्रग को भी हम ओरली दे सकते हैं और ये अपना लोकल इफेक्ट शो करेंगे। अगर इसके example की बात करें तो फर्स्ट example है सुक्रलफेट, सेकंड वेनकोमाइसिन। जो हमारा सुक्रलफेट है इसका उपयोग हम अल्सर में करते हैं। जब हमारा इंटेस्टाइन में अल्सर हो जाता है तो उसमें हम सुक्रलफेट का इस्तेमाल करते हैं। ये जो सुक्रलफेट है ये हमारे जीआईटी ट्रैक से एब्जॉर्ब नहीं होता है, ये लोकल इफेक्ट शो करता है हमारे जीआईटी ट्रैक में, इसलिए इसे हम ओरली दे सकते हैं और ये एब्जॉर्ब नहीं होगा। वे ड्रग जिसे हम इनहेल करते हैं और इस ड्रग का जो एक्शन होगा वो ब्रोंकाई पे होगा, तो ऐसे ड्रग को भी हम लोकल एक्शन ड्रग कहते हैं, क्योंकि ये जो अपना एक्शन दिखा रहे हैं वो ब्रोंकाई में दिखा रहे हैं, ये वहाँ से एब्जॉर्ब होकर हमारे सर्कुलेटरी सिस्टम में नहीं पहुँचेंगे, ये सिर्फ ब्रोंकाई में अपना एक्शन दिखाएंगे, इसलिए इसे हम लोकल एक्शन कहेंगे। और इसमें जो example है वो है सालब्यूटामोल एवं क्रोमाइल सोडियम। साथ ही यूरेथ्रा पे जो इचिंग होती है या फिर हमारे बॉडी में अदर पार्ट्स में अगर कहीं इचिंग हो रही है तो वहाँ पे जो हम सॉल्यूशंस अप्लाई करते हैं या फिर जेली अप्लाई करते हैं, ऐसे मेडिकेशन को भी हम टॉपिकल मेडिकेशन कहते हैं। इनका सिस्टमिक इफेक्ट नहीं होता है, ये हमारे स्किन के थ्रू एब्जॉर्ब होकर हमारे सर्कुलेटरी सिस्टम में नहीं पहुंचते हैं। और इसका example की बात करें तो वह है पोविडोन आयोडीन। ये जो पोविडोन आयोडीन है ये हमारे स्किन के थ्रू एब्जॉर्ब नहीं होगा और ये एंटीबैक्टीरियल या फिर एंटी फंगल एक्टिविटी शो करेगा। वहीं जो हमारा सेकंड example है वो है लिडोकेन। लिडोकेन एक सोडियम चैनल ब्लॉकर है और इसका इस्तेमाल हम लोकल एनेस्थेटिक के रूप में करते हैं। जैसा कि मैंने आपको बताया था, जो हमारे ड्रग का लोकल रूट होता है ये तीन प्रकार का होता है, first topical, second deeper tissue एवं थर्ड आर्टेरियल सप्लाई। अभी तक हमने टॉपिकल रूट के बारे में स्टडी किया, अब हम डीपर टिश्यू के बारे में स्टडी करेंगे। सिरिंज एवं नीडल की मदद से हम अपने बॉडी के डीप एरिया टिश्यू को अप्रोच कर सकते हैं किसी डिसीज को ट्रीट करने के लिए। साथ ही बॉडी के डीप एरिया के टिश्यू को हम सिरिंज एवं नीडल की मदद से हम अप्रोच तभी करेंगे जब ड्रग को उस एरिया में इंजेक्ट करना होगा। और ये जो ड्रग इंजेक्ट करेंगे हम बॉडी के डीप एरिया में, इस ड्रग का जो सिस्टमिक एब्जॉर्प्शन है वो बिल्कुल कम या फिर होगा ही नहीं। इस प्रोसेस में हम ड्रग को बॉडी के डीप एरिया में तो इंजेक्ट कर रहे हैं, लेकिन इस ड्रग का सिस्टमिक एब्जॉर्प्शन नहीं हो रहा है, इसलिए इसे हम local route of drug administration में रखे हैं। इसके example की बात करें तो इसमें फर्स्ट example है intra articular injection. Hydrocortisone acetate का जो इंट्रा आर्टिकुलर इंजेक्शन है इसका इस्तेमाल हम रूमेटॉइड आर्थराइटिस के ट्रीटमेंट में करते हैं। एवं जो हमारा सेकेंड example है वो है लिडोकेन। लिडोकेन एक सोडियम चैनल ब्लॉकर होता है और इसका इस्तेमाल हम लोकल एनेस्थेसिस के रूप में करते हैं। जब हम लिडोकेन को इंट्राथिकल इंजेक्शन के रूप में इस्तेमाल करते हैं जब हमें स्पाइनल एनेस्थेसिस की ज़रूरत होती है। जब हम लिडोकेन को इंट्राथिकल रूट से एडमिनिस्ट्रेट कराते हैं तो ये हमारे स्पाइनल कॉर्ड में तो जाता है, लेकिन वहाँ से ये इसका सिस्टमिक एब्जॉर्प्शन नहीं होता है, जिसके कारण यह लोकल एक्शन शो करता है। इसीलिए इसे हम स्पाइनल एनेस्थेसिस के लिए इस्तेमाल करते हैं। वहीं जो हमारा थर्ड example है वो है रेट्रोबल्बर इंजेक्शन। हम रेट्रोबल्बर इंजेक्शन के रूप में हाइड्रोकॉर्टिसोन एसीटेट का इस्तेमाल करते हैं। हम इंट्राओकुलर सर्जरी के समय एनेस्थेसिस के रूप में हाइड्रोकॉर्टिसोन एसीटेट का इस्तेमाल करते हैं। जैसा कि मैंने आपको बताया था, जो हमारा local routes of drug administration होता है वो तीन टाइप का होता है, first topical, second deeper tissue एवं थर्ड आर्टेरियल सप्लाई। अभी तक हमने टॉपिकल एवं डीपर टिश्यू के बारे में स्टडी किया, अब हम आर्टेरियल सप्लाई के बारे में स्टडी करेंगे। एंजियोग्राफी में हम कॉन्ट्रास्ट मीडिया के लिए क्लोज इंट्रा आर्टेरियल इंजेक्शन का इस्तेमाल करते हैं। आइए सबसे पहले हम जानते हैं कि एंजियोग्राफी क्या होता है एवं कॉन्ट्रास्ट मीडिया क्या होता है। आइए सबसे पहले हम एंजियोग्राफी के बारे में स्टडी करेंगे। एंजियोग्राफी की मदद से हम बॉडी में जितने भी ब्लड वेसल्स है उनका एक्सरे निकालते हैं। जब हम एक्सरे अप्लाई करते हैं बॉडी पे तो जो हमारे ब्लड वेसल्स हैं उनके इमेज हमें प्राप्त हो जाते हैं एंजियोग्राफी की मदद से। और इस एक्सरे की मदद से हम स्टडी करते हैं कि जो हमारा ब्लड वेसल्स है क्या वो नैरो हो गया है या फिर उसमें स्वेलिंग आ गई है या फिर उसमें ब्लॉकेज हो गया है। इन सारी घटनाओं के बारे में हम स्टडी करते हैं ब्लड वेसल्स का, वो एंजियोग्राफी की मदद से ही जो हमें इमेज प्राप्त होती है उससे। आइए अब हम देख लेते हैं कि कॉन्ट्रास्ट मीडिया क्या होता है। ये एक एजेंट या फिर केमिकल सबस्टेंस होता है जो हम एंजियोग्राफी में जो हम इमेज या फिर एक्सरे या फिर जो पिक्चर हम निकाल रहे थे ब्लड वेसल्स का, उस पिक्चर का या फिर उस एक्सरे का जो क्वालिटी है उसको इन्हेंस करने का काम करता है कॉन्ट्रास्ट मीडिया। तो इस प्रकार हम कह सकते हैं कि जो हम एंजियोग्राफी कर रहे हैं, इस एंजियोग्राफी करने के लिए जिस कॉन्ट्रास्ट मीडिया को अर्थात जिस केमिकल सबस्टेंस को हम बॉडी में इंसर्ट कर रहे हैं ताकि हमारा जो एंजियोग्राफी में जो हमारे इमेज आ रहे हैं उसमें क्वालिटी इम्प्रूव हो सके, वह जो केमिकल है कॉन्ट्रास्ट मीडिया का, ये हमारे बॉडी में तो जाता है लेकिन ये किसी प्रकार का इफेक्ट शो नहीं करता क्योंकि ये इसका सिस्टमिक एब्जॉर्प्शन नहीं होता है। तो इस प्रकार हम कह सकते हैं कि आर्टेरियल सप्लाई का एग्जामिनेशन करने के लिए जिस एंजियोग्राफी का हम इस्तेमाल करते हैं उस एंजियोग्राफी का जो इमेज है या फिर जो एक्सरे है उसके क्वालिटी में इम्प्रूव करने के लिए जिस केमिकल को हम बॉडी में इंसर्ट करते हैं उस केमिकल का हमारे बॉडी पे किसी भी प्रकार का थेरेपेटिक इफेक्ट नहीं होता है। ये सिर्फ हमारे एक्सरे या फिर पिक्चर के क्वालिटी को इन्हेंस करने के लिए दिया जाता है।